नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
cm Hemant पलामू दौरे पर बत्तीस योजनाओं का करेंगे शिलान्यास। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में भाग लेने पलामू के मेदिनीनगर पहुंच रहे हैं। इस दौरान हेमंत सोरेन स्थानीय पुलिस स्टेडियम में दिन के बारह बजकर पंद्रह मिनट से आयोजित कार्यक्रम में दर्जन भर से अधिक योजनाओं का शिलान्यास के साथ उद्घाटन करेंगे। साथ ही जल कल्याणकारी योजनाओं के लाभुकों के बीच ऋण व परिसंपत्तियों का वितरण किया जाएगा। पंचायत स्तर पर पूरे कार्यक्रम की लाइव स्ट्रीमिंग भी कराई जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ पलामू की प्रभारी मंत्री जोबा मांझी व पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर भी मौजूद रहेंगे। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ग्यारह बजकर बीस मिनट Ranchi स्थित स्टेट हैंगर से मेदिनीनगर के लिए हवाई मार्ग से प्रस्थान करेंगे। दिन के बारह बजे चियांकी हवाई अड्डा पर उनका चौपर उतरेगा। गार्ड ऑफ ऑनर के बाद बारह बजकर दस मिनट पर मुख्यमंत्री पुलिस स्टेडियम स्थित कार्यक्रम स्थल के लिए रवाना होंगे। Jharkhand में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे शिक्षकों की नियुक्ति पंद्रह नवंबर तक। Jharkhand के प्राथमिक व मध्य विद्यालय में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे सहायक आचार्य की नियुक्ति को लेकर आरक्षण रोस्टर क्लियर करने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। शिक्षा विभाग ने पंद्रह नवंबर से पूर्व नियुक्ति की अधियाचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेजने की तैयारी की है। राज्य सरकार द्वारा सितंबर में पचास हजार सहायक आचार्य का पद सृजन किया गया था। जिलों को सभी पचास हजार पदों का आरक्षण रोस्टर क्लियर करने व इनमें से पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना भेजने को कहा गया था। जिलों द्वारा भेजे गए प्रस्ताव के सत्यापन विभागीय स्तर पर भी किया जा रहा है। प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली को लेकर सरकार से पूर्व में स्वीकृति मिल चुकी है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा परीक्षा ली जाएगी। कक्षा एक से पाँच व छः से आठ के लिए अलग अलग परीक्षा होगी। सरजू राय की Hemant को सलाह, ईडी के पूछताछ से भागे नहीं। Jharkhand बिहार में भ्रष्टाचार से जुड़े मामलों पर बेबाकी से अपनी राय रखने वाले Jharkhand सरकार के पूर्व मंत्री सरजू राय ने प्रदेश के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सलाह दे डाली है। ईडी के समन से भागने की बजाय उन्हें सवालों का सामना करना चाहिए। सरजू राय ने कुख्यात चारा घोटाले को उजागर किया था। उन्होंने उस घोटाले का भी संदर्भ देते हुए हेमंत सोरेन को सुझाव दिया है। उनका मानना है कि बेहतर होगा कि हेमंत सोरेन को ईडी के सवालों का सामना करना चाहिए। या तो वे ईडी के दफ्तर चले जाए या ईडी के अधिकारियों को अपने यहाँ बुलाए। बता दें, पशुपालन घोटाला में सीबीआई के संयुक्त निदेशक ने बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री लालू प्रसाद के यहाँ अपनी टीम के साथ जाकर पूछताछ किया था। पुख्ता सबूत होने पर ही ये बड़ी हस्तियों से पूछताछ करते हैं।
धनबाद में कोयला चोरी को लेकर ग्रामीण व सीआईएसएफ जवानों में भिड़ंत। धनबाद के बरोरा थाना क्षेत्र में बीसीसीएल की एएमपी कोलरी के शताब्दी पैच में गुरुवार की सुबह कोयला काट कर ले जा रहे युवकों व सीआईएसएफ जवानों में भिड़ंत हो गई। दोनों तरफ से कम से कम पंद्रह लोग घायल हो गए हैं। भिड़ंत कई बार हुई। सीआईएसएफ ने दो राउंड फायरिंग की है। कपिल यादव नामक युवक को जांघ में गोली लगने से घायल हो गया। उसे इलाज के लिए बोकारो जनरल अस्पताल भेजा गया। घायल युवक ने कहा है कि वह जलावन का कोयला लेने गया था कि जवानों ने जान मारने की नीयत से गोली चला दी। इस घटना के बाद दोपहर को आशा कोठी खटाल में फिर जवान व ग्रामीण भिड़ गए। उसमें दोनों ओर से पथराव चले, खदेड़ा खदेड़ी होती रही। यहाँ जवानों ने कम से कम पंद्रह राउंड फायरिंग की है। रघुवर दास बोले, संवैधानिक संस्था को धमका रहे हेमंत सोरेन। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने हेमंत सोरेन की तुलना लालू प्रसाद यादव से कर दी है। रघुवर दास ने कहा है कि प्रवर्तन निदेशालय के नोटिस के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री आवास के सामने जो कुछ कहा वह उनके डर और अहंकार को दर्शाता है। इसी तरह की हुंकार कभी लालू यादव बिहार में भरा करते थे, उनका क्या नतीजा हुआ यह किसी से छिपा नहीं है। रघुवर दास ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जब कोई गलत काम किया ही नहीं तो उन्हें डर किस बात का है। एक तरफ वो संवैधानिक संस्था ईडी को सार्वजनिक रूप से धमका रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ उसी संस्था से तीन सप्ताह का समय की मांग की जा रही है। उन्होंने कहा है कि जब जब भ्रष्टाचार में लिप्त ऐसे नेताओं पर कानून का शिकंजा कसता है, वो संवैधानिक संस्थाओं को धमकाने लगते हैं। Jharkhand में कोविड को लेकर जारी सभी पाबंदियां समाप्त, मास्क पहनना अनिवार्य नहीं। Jharkhand में कोविड 19 को लेकर राज्य सरकार के स्तर पर जारी सारी पाबंदियों को समाप्त कर दिया गया है। मुख्यमंत्री सह Jharkhand राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार के अध्यक्ष हेमंत सोरेन की सहमति मिलने के बाद इस संबंध में ई गृह कारा व आपदा प्रबंधन विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। आदेश में कहा गया है कि राज्य सरकार द्वारा 20 जून 2022 को कोविड 19 को लेकर जारी आदेश को समाप्त किया जाता है। अब राज्य में कोविड नाइन्टीन को लेकर किसी तरह की पाबंदी नहीं रहेगी। 20 जून के आदेश में कार्यस्थलों पर मास्क या फेस कवर पहनना अनिवार्य था। अब मास्क की बाध्यता भी समाप्त हो गई है। इसी तरह school, college, coaching, training centre, hotel, restaurant, guest house, mall, multiplex, gym, yoga centre, वाहन और धार्मिक स्थानों को लेकर भी जारी एसओपी का पालन करने से छूट दे दी गई है। डाक विभाग में पोस्टमैन, मेल गार्ड के अंठानवे हज़ार पदों पर भर्ती। इंडिया पोस्ट डिपार्टमेंट ने आधिकारिक इंडिया पोस्ट वेब पोर्टल पर postman, mail guard, multitasking staff आदि के पदों के लिए कुल अंठानवे हज़ार तिरासी रिक्तियाँ जारी की है।
सभी उम्मीदवार जो इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे आधिकारिक India post web portal India post dot G O V dot in पर अपना पंजीकरण करा सकते हैं। इंडिया पोस्ट के आधिकारिक नोटिफिकेशन में कहा गया है कि जिन उम्मीदवारों ने अपनी कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं पास की है वे इंडिया पोस्ट भर्ती 2022 के लिए आवेदन करने के पात्र हैं। भारतीय डाक विभाग जल्द ही ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि की भी घोषणा करेगा। उम्मीदवार आधिकारिक इंडिया पोस्ट वेब पोर्टल पर जाकर पोस्टमैन, मेल गार्ड और मल्टीटास्किंग स्टाफ के पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए उम्र सीमा 18 से 32 रखी गई है। Jharkhand में ईडी और आईटी की रेड। Jharkhand में केंद्रीय जांच एजेंसियों ने शुक्रवार को एक साथ कई जगह पर छापेमारी कर दी है। दो कांग्रेस विधायकों और उनसे जुड़े कारोबारियों के यहां आयकर विभाग ने छापेमारी की तो Ranchi के बिजनेसमैन विष्णु अग्रवाल के यहां प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने छापेमारी मारा। वहीं आयकर विभाग की टीम ने पश्चिम सिंहभूम के उद्योगपति राजकुमार शाह के Jharkhand, बिहार और बंगाल के ठिकानों पर भी छापेमारी की। Jharkhand की राजधानी Ranchi में न्यूक्लियस मॉल के मालिक विष्णु अग्रवाल के ठिकानों पर प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने सुबह सुबह छापेमारी की। मामला मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा है। वहीं कांग्रेस विधायकों अनूप सिंह और प्रदीप यादव के यहाँ भी आयकर विभाग की टीम ने छापेमारी शुरू की है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की टीम ने Jharkhand के पूर्व मंत्री एवं दिग्गज ट्रेड यूनियन नेता राजेंद्र सिंह के बेटे अनूप सिंह, जो बेरमो से विधायक हैं, के यहाँ भी रेड मारी है। Jharkhand के ग्रामीण इलाकों में जिला परिषद से पास होगा नक्शा। Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्रों में नक्शा अब नगर परिषद पास करेंगे। Ranchi से इसकी शुरुआत की गई है। नगर विकास सचिव विनय कुमार चौबे ने इससे संबंधित आदेश जारी किया है। आदेश में कहा गया है कि Ranchi क्षेत्रीय विकास प्राधिकार के जिन विकास क्षेत्रों के लिए मास्टर प्लान तैयार कर स्वीकृति नहीं ली गई है, उन क्षेत्रों में ग्रामीण विकास के पंचायती राज प्रभाग के अधीन जिला परिषद को नक्शा स्वीकृति के लिए अधिकृत किया गया है। जयमंगल सिंह बोले, यह आईटी की नहीं बल्कि भाजपा की रेड है। यह आयकर विभाग आईटी की रेड नहीं, भारतीय जनता पार्टी की रेड है। वे जो भी पूछ रहे हैं मैं उनका जवाब दे रहा हूं। सभी कांग्रेसी विधायकों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। ये बातें बेरमो से कांग्रेस विधायक कुमार जयमंगल सिंह ने अपने आवास पर हुई छापेमारी की प्रतिक्रिया में कही। उनके समर्थक लगातार आवास के बाहर प्रदर्शन और नारेबाजी कर रहे हैं। प्रदर्शन और नारेबाजी की खबर मिलने के बाद पुलिस वहां पहुंची और विधायक के समर्थकों को शांत करवाया। बता दें, कुमार जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह के बेरमो स्थित आवास पर उनके समर्थकों द्वारा नारेबाजी की खबर मिलते ही बेरमो के थाना प्रभारी रविंद्र कुमार सिंह दल बदल के साथ पहुंचे और लोगों को शांत करवाया।
रिम्स में गंदे चादर को देख भड़के मंत्री बन्ना गुप्ता। Jharkhand सरकार और सत्य साई हृदय अस्पताल के द्वारा शुक्रवार से तीन दिवसीय राज्य स्तरीय निःशुल्क हृदय जांच शिविर रिम्स में लगाया जा रहा है। पहले दिन शिविर में Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, बोकारो, गिरिडीह, गुमला, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम जिले के हृदय रोग से ग्रसित मरीजों की स्क्रीनिंग होगी। पूर्व में इन मरीजों का उपरोक्त जिलों के स्वास्थ्य विभाग की टीम के द्वारा स्क्रीनिंग की गई है। वहीं पाँच नवंबर को देवघर, पलामू, चतरा, dumka, गोड्डा, गढ़वा, जामताड़ा, कोडरमा, लातेहार, पाकुड़ और साहेबगंज जिले के हृदय रोग से ग्रसित मरीजों की स्क्रीनिंग होगी। वहीं छः नवंबर को हजारीबाग, खूंटी, लोहरदगा और रामगढ़ जिले के हृदय रोगियों की जांच की जाएगी। जांच के बाद मरीजों को Prashanti medical services and research foundation के द्वारा राजकोट एवं अहमदाबाद में संचालित सत्य साई हृदय अस्पताल में रेफर किया जाएगा, जहां मरीजों का पूरा इलाज मुफ्त में किया जाएगा। बोकारो के जिला पंचायती राज पदाधिकारी राजशेखर ने की आत्महत्या। बोकारो के जिला पंचायती राज पदाधिकारी राजशेखर ने बीती रात अपने आवास में फांसी लगा ली। उनकी मौत की सूचना पत्नी ने विभाग के कर्मचारियों को दी। इसके बाद सभी उनके आवास पहुंचे। बताया जा रहा है कि राजशेखर बीते कुछ दिनों से काफ़ी तनाव में थे। बोकारो में अपने पत्नी के साथ रहते थे। ऐसे रहने वाले ये पटना के थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.